दोस्तो बॉलिवुड इंडस्ट्रिय पूरी दुनिया में जाना जाता है और बॉलिवुड इस्टास के इंटर्व्यू जनता बेहदी खुशी के साथ देखते हैं लेकिन जब इंटर्व्यू और पार्टीस के दौरान ये स्टार बोल जाते हैं कुछ ऐसा जिसे पबलिक प् बॉलिवुड इस्टार्स का फर्ज बनता है कि वो जो भी बोले सो समझ कर बोले क्योंकि उनकी बात पूरा देश सुनता है ऐसे ही आज हम आपको पांच बॉलिवुड इस्टार्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने बिना सोचे समझे पबलिकी कहदी इतनी जिससे सरमसार हुए उस स्टार्स के फैन नमबर एक अर्जुन कपूर ओल इंडिया बक्चोत के नाम से अपलोड हुआ यूटूब पर दो घंटे का शो चाहाँ पर बॉलिवुड इस्टार्स ने गालियों के इतने गंदे गंदे इस्तमाल किये जिसे सुनकर आप भी अप नमबर दो जैकी शरोफ दोस्तो अपने दोर में जैकी शरोफ का अपना ही जलवा चलता था जनता जैकी और अनिल की जोड़ी को खूब पसंद करते थे लेकिन शायद बुड़ापे में आका जैकी फिल्मों से कम अपने दी गालियों से ज़्यादा चर्चित विशे बनाये रखते हैं खुद सुन लीजिए उनके अजीबों गरीब गालिया नमबर 3 सोहेल खान जब सल्मान खान को इतना गुश्सा आता है तो क्या उनके भाई भी कुश्से वाले इंसान हैं तो अब जो हम आपको वीडियो दिखाने वाले हैं उससे आपको पता चल जाएगा कि उनके भाईयों को भी बहुत गुश्सा आता है नमबर 4 आलिया भट आलिया भट को बॉलिवोड की चुलबुली अभिनेतरी के नाम से भी जाना जाता है और वो अपने फिल्मों को पुर्मोट करते वक्त एक अलग ही दुनिया में चली जाती है और ऐसी ऐसी सरमनाक और गंदी बाते बोल जाती है जिससे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंग दोस्तो सलमान खान और विवादों का बहुत पुराना नाता है लेकिन एक बार तो अपने बयान से बुरी तरह विवादों में आ गए थे सलमान और सलमान खान के दिये इस बयान पर कलोरो फैन सलमान खान से नाराज हुए थे दरसल सल्मान खान ने सुल्तान के पुर्मोशन के टाइम पर कहा था कि मुझे सुल्तान की शूटिंग के दौरान भारी भरकम पहलवानों को रिंग से उठा उठा के सिंस देने थे जिसे करने के लिए काफी महनत करनी पड़ती थी और बार में जब मैं शूटिंग खत्म होने के बाद रिंग से बाहर आता था तो मुझे बलतकार हो चुकी महिला की तरह फील होता था और मैं ठीक से चल भी नहीं पाता था पदा नहीं सल्मान ने अपनी शूटिंग की ठकान को एक बलतकार हो चुकी महिला से कंपेलर क्योंकि वो तो सल्मान खान बहतर जानते हैं दोस्तो अब बॉलिवूट के इन गंदी गंदी गालियों को सरयाम देने वाले स्टार्स को लेकर क्या राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी ऐसे खबरों से जुड़े रहने के लिए अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले